आज जिस पर्सनालिटी की हम बात करेंगे, इन्होंने फिल्म इंडस्ट्री में शुरुआत की थी एक मेकअप टचअप आर्टिस्ट से। धीरे धीरे एक्स्ट्रास का रोल मिलने लगा, लेकिन आगे जाकर ये बनी बहुत बड़ी सिडक्ट्रेस, आइटम गर्ल और साउथ इंडस्ट्री की सेक्सी सायरन। फिल्मों में इन्हें अक्सर सिडक्ट्रेस रोल्स मिलते थे, जिसमें इन्हें अपनी अदाएं दिखाकर ललचाना होता था और कपड़े गिराने होते थे। एटीज़ की ये बात है जब एक्ट्रेसेस ज़्यादा एक्सपोज नहीं करती थी और इन्हें उस टाइम में एक्सपोज करने से परहेज नहीं था। यही कारण है कि कुछ ही सालों में ये इतनी पॉपुलर हो गई कि इंडस्ट्री में आने के विद इन फोर इयर्स इन्होंने 200 से ज़्यादा फिल्मों में काम कर लिया था। फिल्मों में इनका गाना होता था तो फिल्में हिट हो जाती थी और फिल्में जल्दी बिक जाती थी। ये कहना गलत नहीं होगा कि इंडस्ट्री ने इनका इस्तेमाल एक प्रोडक्ट के रूप में किया, लेकिन जब इन्हें जरूरत पड़ी तो फिर इनकी मदद के लिए कोई नहीं आया। जीते जी इनकी तारीफ किसी ने की नहीं, और तो और मीडिया में इनके बारे में नेगेटिव खबरें फैलाई गई। लेकिन मरने के बाद जब इनकी लाइफ पर एक फिल्म बनी और उसमें vidya balan ने इनका किरदार निभाया, तो उस फिल्म को एक के बाद एक तीन नेशनल अवार्ड्स मिले। आप समझ ही गए होंगे मैं किसकी बात कर रही हूँ, साउथ की एक्ट्रेस सिल्क स्मिता की। सिल्क की लाइफ से जुड़ी वो बातें मैं आपको बताऊंगी जो आपने शायद ही सुनी होंगी। कब एक मेकअप टचअप आर्टिस्ट का काम करने वाली सिल्क बनी साउथ का इतना बड़ा नाम। क्यों? सिल्क जिसने सबकी मदद की, कई प्रोड्यूसर्स को सुसाइड और बर्बाद होने से बचाया, उसकी मदद के लिए कोई भी नहीं आया। और कैसे ईयर 96 में सिल्क की लाश अपने ही घर पर मिली, मिस्टीरियस सर्कमस्टेंसेस में उनकी डेथ हो गई। सिल्क स्मिता का जन्म आंध्र प्रदेश के एक गरीब परिवार में हुआ। जन्म के बाद सिल्क का नाम रखा गया विजय लक्ष्मी। सिल्क बहुत खूबसूरत थी और जैसे जैसे उम्र बढ़ रही थी वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बनती जा रही थी। बढ़ती उम्र के साथ जब वो जिस गांव में रहती थी वहां पर मेल्स का बहुत ज़्यादा अटेंशन सिल्क पर आने लगा, तब उसके पेरेंट्स ने पढ़ाई छुड़वाकर उसकी शादी करवा दी। शादी करने के बाद सिल्क का जो पति था उसके साथ मारपीट करता था, बड़ा दुखी कर रखा था। यही कारण है कि एक रात सिल्क अपने ससुराल से भाग निकली और इसके बाद फैमिली वालों ने सिल्क को चेन्नई में उसकी एक आंटी के यहाँ छोड़ दिया, जहां पर सिल्क उनके साथ काम करने लगी। वो आंटी घर घर जाकर काम किया करती थी, सिल्क भी उनके साथ डोमेस्टिक हेल्प के रूप में काम करती थी। सिल्क के जो अंकल थे वो फिल्म इंडस्ट्री में काम करते थे और तब सिल्क अपने अंकल्स के साथ में फिल्मों के सेट पर जाया करती थी, छोटे मोटे काम करती थी और धीरे धीरे उन्हें मेकअप टचअप आर्टिस्ट का रोल मिला। कभी कभार फिल्मों में एक्स्ट्रास की जरूरत होती थी तब भी सिल्क को काम मिल जाया करता था। एंटनी करके एक malayalam फिल्म मेकर है, वो उस दौरान एक फिल्म बना रहे थे जो कि सेक्स वर्कर्स पर बेस्ड थी। उन्होंने इस फिल्म के लिए एक एक्ट्रेस को साइन कर लिया था, लेकिन फिल्म की शूटिंग के कुछ ही दिनों पहले उस एक्ट्रेस की मौत हो गई। उस एक्ट्रेस ने सुसाइड कर लिया था। वो एक्ट्रेस थी हीरोइन शोभा, जिसकी डेथ के बाद ये रोल सिल्क को दिया गया। किसे पता था कि आगे जाकर सेक्सी, hot ये शब्द सिल्क की पर्सनैलिटी के साथ जुड़ेंगे और उनका अंत भी सुसाइड से ही होगा। वैसे इस फिल्म में सिल्क ने जो किरदार किया उसके लिए उन्हें काफ़ी प्रेज मिला। सिल्क की बॉडी और उनके लुक्स इस तरीके से थे, हमेशा मेल अटेंशन का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करते थे। वो काफ़ी सेक्सी और hot लगती थी और उसी तरह के रोल जब उन्हें दिए गए तो उन्होंने परहेज भी नहीं किया इस तरह के रोल से। और जब भी वो स्क्रीन पर इस तरह के रोल्स करती थी तो वो सीन्स जो है वो वल्गर ना दिखकर सिडक्टिव दिखते थे, जो असल में एक फिल्म मेकर के लिए दिखाना बहुत टफ काम होता है, लेकिन सिल्क को लेते ही वो सीन अपने आप अच्छा हो गया। इसके बाद सिल्क को कुछ गानों पर भी डांस करवाया गया। गानों में सिल्क के स्टेप्स जबरदस्त तरीके से खिल के आते थे। इनफैक्ट फिल्म मेकर्स का कहना था कि अगर सिल्क की जगह कोई और एक्ट्रेस इसमें डांस करती तो शायद वो वल्गर लगता, लेकिन सिल्क ने जो डांस किया वो बहुत अच्छा लगा। विजय लक्ष्मी के सिल्क बनने के पीछे की कहानी भी काफी इंटरेस्टिंग है। साउथ के एक डायरेक्टर हैं वीनू चक्रवर्ती, उन्होंने सिल्क को अपनी एक फिल्म Vandichakkaram में कास्ट किया था। इस फिल्म में उनके जो किरदार का नाम था वो सिल्क था और यहीं से विजय लक्ष्मी को मिला उनका नया नाम सिल्क। इस फिल्म ने ना सिर्फ एज एन एक्ट्रेस सिल्क को पहचान दिलवाई थी, बल्कि इंडस्ट्री में स्टैब्लिश करा इसी फिल्म ने। और सबसे बड़ी बात, इसी फिल्म से सिल्क को मिल गए अपने गॉडफादर, जिन्होंने इंडस्ट्री में आगे जाने में उनकी काफी मदद की। वीनू चक्रवर्ती ने सिल्क को काफी ग्रूम किया एक्ट्रेस के तौर पर। इनफैक्ट उनकी वाइफ भी सिल्क को बहुत पसंद करती थी। उन्होंने सिल्क की लैंग्वेज, उसको इंग्लिश सिखाना, उसकी बॉडी लैंग्वेज पर काम करना, ये सब उन्होंने किया था, क्योंकि जाहिर सी बात है सिल्क पढ़ी लिखी नहीं थी और इतनी ज़्यादा कॉन्फिडेंट नहीं थी कि वो कैमरे के सामने इस तरह से परफॉर्म करे। और ये सारी ट्रेनिंग वीनू चक्रवर्ती और उनकी वाइफ ने सिल्क को दी थी। अगर आपने Dirty Picture देखी होगी तो उस फिल्म में एक डायरेक्टर था कीड़ा दास, जिसने सिल्क को बड़ा चांस दिया था पहली बार। वीनू चक्रवर्ती ही असल जिंदगी में वो कीड़ा दास है जिन्होंने सिल्क को ग्रूम किया एक्ट्रेस के तौर पर। यहाँ से सिल्क की ये जर्नी शुरू हुई। अब फिल्मों में सिल्क को जहां पर सेंशुअस रोल्स होते थे, जहां वैम्प्स के रोल्स होते थे, वहां वो रोल्स मिलने लगे थे और सिल्क जैसे ही स्क्रीन पर आती थी एक अलग ही मैजिक हो जाता था। और सिल्क की जिस तरीके से तारीफ मिल रही थी, फिल्में जिस तरह से हिट हो रही थी, उस हिसाब से प्रोड्यूसर्स को समझ आ गया था कि सिल्क जो है वो फिल्मों में पैसा छापने की मशीन है। चार सालों में सिल्क ने 200 फिल्में कर ली थी। इनमें से कई फिल्में ऐसी थी जो बंद डब्बा थी, जिन्हें कोई डिस्ट्रीब्यूटर खरीद नहीं रहा था। तब प्रोड्यूसर्स ने सिल्क का गाना डलवाया फिल्म में और वो फिल्में चल पड़ी। इनफैक्ट थिएटर्स में तो कई बार ये माहौल देखा गया है कि फिल्म भले ही ऑडियंस को अच्छी नहीं लगी, लेकिन ऑडियंस सिर्फ सिल्क का वो गाना देखने आती थी और गाना खत्म होने के बाद थिएटर से चली जाती थी। सिल्क ने tamil, telugu, malayalam हर तरह की फिल्मों में काम किया। इनफैक्ट बॉलीवुड की भी कई फिल्मों में काम किया, जिसमें से एक बड़ी फिल्म है sadma, जिसमें श्रीदेवी और कमल हासन थे। सिल्क पर काम बरस रहा था और प्रोड्यूसर्स पैसा बरसाने को तैयार थे। सिल्क को अगर कुछ करना था तो वो थी सिर्फ और सिर्फ मेहनत। और जिस बैकग्राउंड से या जिस तरह की जिंदगी सिल्क जी कर आई थी, उसके हिसाब से ये जो मेहनत वो कर रही थी वो कुछ भी नहीं थी। सिल्क दिन की तीन शिफ्ट में काम करती थी। फिल्मों में एक सॉन्ग के लिए पचास हजार चार्ज करने लगी थी। एटीज की ये बात है। रजनीकांत, चिरंजीवी, शिवाजी गणेशन, सब टॉप एक्टर्स की फिल्मों में सिल्क काम कर रही थी। कहीं बेडरूम परफॉर्मेंसेस तो कहीं क्लीवेज शॉट्स, सिल्क सब कुछ मजे से कर रही थी। ऐसी कई सारी रिपोर्ट्स है सिल्क को लेकर कि इंडस्ट्री के प्रोड्यूसर्स की वो फेवरेट थी, इसलिए भी क्योंकि कई ऐसे प्रोड्यूसर्स थे जो बर्बाद होने की कगार पर थे, जिनके पास सुसाइड के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं था। उनके लिए उन फिल्मों को जो कोई नहीं खरीद रहा था, उनमें सिल्क ने गाना किया और उन गानों के कारण उन फिल्मों ने सिल्वर जुबली की है, यानी कि प्रोड्यूसर्स की ना सिर्फ जान बचाई है बल्कि उनके करियर में फिर से रफ्तार आ गई और पैसा भी कमा कर दिया। सिल्क पैसा कमाने की मशीन बन गई थी, खुद भी कमा रही थी और सिल्क के साथ जो प्रोड्यूसर्स काम करते थे वो भी पैसा कमा रहे थे। और यही वो टाइम था जब सिल्क टॉप पर थी। रिलेशनशिप को लेकर भी काफी उनके चर्चे थे, हर दूसरे दिन किसी नए शख्स के साथ उनका नाम जुड़ता था। यही वो टाइम था जब सिल्क को लेकर मीडिया में कुछ नेगेटिव खबरें आने लगी कि सिल्क अपने प्रोड्यूसर्स को अच्छा ट्रीट नहीं करती है, अपने कलीग्स के साथ बुरा बर्ताव करती है। लेकिन जब तक आपके पास काम आ रहा है और जब तक प्रोड्यूसर्स आपसे खुश है, तब तक ये नेगेटिव रिपोर्ट्स आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकती है। लेकिन सिल्क की लाइफ में सबसे बड़ी प्रॉब्लम तब शुरू हो गई जब इंडस्ट्री का माहौल चेंज होने लगा, तब जब एक्ट्रेसेस खुद आइटम नंबर्स करने लगी और एक्ट्रेसेस खुद ही वैम्प के रोल्स भी करने के लिए तैयार हो गई। ये वो टाइम था जब सिल्क को फिल्मों में काम कम मिलना शुरू हुआ। इधर सिल्क अपनी पर्सनल लाइफ से टफ दौर से गुजरती थी, उनके हर दिन नए रिलेशनशिप्स और हर दिन नई खबरें आती थी। और सबसे बड़ी बात, अटेंशन जो सिल्क को मिलता था वो मिलना थोड़ा कम हो गया था, क्योंकि ऑब्वियसली आप काम कम कर रहे हो। ये वो टाइम था जब सिल्क डिप्रेशन में फिसलने लगी। सिल्क जो ये सोचती थी कि इतना काम कर लिया, अब मुझे अच्छे कैरेक्टर रोल्स मिल जाएंगे क्योंकि मैं इतनी पॉपुलर हो गई हूँ, वो सिल्क सिर्फ और सिर्फ आइटम गर्ल बनकर रह गई थी। अच्छे रोल्स मिलना ही बंद हो गए उन्हें। और क्योंकि सिल्क ने अचानक से इतनी सक्सेस देखी थी, इसीलिए कहीं ना कहीं ये भी उनके लिए कहा गया कि सक्सेस ने उनका दिमाग खराब कर दिया है और बहुत जल्दी गुस्सा हो जाती है, किसी को भी कुछ भी बोल देती है। इन्हीं कारणों से सिल्क काफी कम लोगों से मिलती थी और बहुत छोटा फ्रेंड सर्कल था सिल्क का। इनफैक्ट एक बार तो ऐसा भी हुआ कि जब सिल्क एक गांव में शूटिंग करने के लिए गई तब लोगों के बीच में ही सिल्क ने कुछ ऐसी बातें कही जिससे उनका दुख पता लगा। सिल्क ने कहा कि क्यों लोग जो है एक औरत को एक सामान की तरह समझते हैं और क्यों एक औरत को रिस्पेक्ट नहीं मिलती है। सबसे बड़ी बात, जिस गांव में सिल्क शूट करने गई वहां पर भी लोगों ने सिल्क को बुरी बातें बोली थी, क्योंकि जहां पर्दे पर सिल्क जो है पैसा खींच रही थी, वहीं सोसाइटी में सिल्क को लेकर सोच कुछ अच्छी नहीं थी, क्योंकि कहीं ना कहीं वो सॉफ्ट पॉर्न टाइप की चीज़ों को प्रमोट कर रही थी और उनकी कंट्रोवर्सीज और लाइफस्टाइल तो सब जानते ही थे। एक रिपोर्ट तो ये भी कहती है कि मद्रास में एक बार सिल्क को सड़क पर कुछ लोगों ने ऑलमोस्ट न्यूड चलते हुए देखा था। फाइनली सिल्क को वहां से बचाया गया, लेकिन तब तक ये खबर पेपर्स में छप चुकी थी। मेंटली सिल्क बहुत ही ज़्यादा डिस्ट्रेस हो गई थी, लेकिन इसके बावजूद उनके पास पैसा था। उन्होंने अपने आप को इंडस्ट्री में खड़ा करने का एक प्लान बनाया और फिल्में प्रोड्यूस करना शुरू कर दी। सिल्क अपने लिव इन पार्टनर के साथ उसके कहने पर कुछ फिल्मों में पैसा लगाती रही। तीन फिल्मों में तकरीबन चार करोड़ रुपया 95, 96 की बात है, तब सिल्क ने लगा दिया और इन सभी फिल्मों से सिल्क को भयंकर नुकसान हुआ। सिल्क जिसके पास फेम, नेम, पैसे की कुछ कमी नहीं थी कुछ सालों पहले, वो सिल्क अब गायब सी हो गई थी। काम कम हो गया था, डिप्रेशन में जा रही थी, लोग तो वैसे ही छूट गए थे और अब जो साथ थे वो भी सिर्फ मतलब के लिए थे और जब पैसा खत्म हो गया तो वो मतलब वाले लोग भी निकल गए। अंत का वक्त कहते हैं कि सिल्क का इतना बुरा था कि वो कम ही लोगों से बात करती थी और ज़्यादातर नशे में ही रहती थी। इनफैक्ट डेथ से एक दिन पहले सिल्क ने अपनी फ्रेंड अनुराधा से भी बात की थी, जो कि एक कोरियोग्राफर थी, और दोनों ने अगले दिन मिलने का प्लान भी बनाया, लेकिन दोनों मिल पाती उससे पहले ही सिल्क ने आत्महत्या कर ली। सिल्क अपने पीछे एक सुसाइड नोट भी छोड़ के गई जो कि telugu में लिखा था। इसमें सिल्क ने कहा कि वो काफ़ी फ्रस्ट्रेटेड हो गई लगातार फेलियर से और इसीलिए वो ये कदम उठा रही है। सबसे बड़ी बात कि जिस सिल्क का बुरा टाइम जब चल रहा था, जिस सिल्क ने इतना पैसा खो दिया था, उस सिल्क को वो प्रोड्यूसर तक मदद नहीं करने आए जिनके फिल्मों में सिल्क ने एक एक गाना करके उनकी जान बचाई थी। वो सिल्क जो फिल्मों में bold सीन्स करने से नहीं कतराई, अपनी लाइफ में जब टफ सिचुएशन को बोल्डली फेस करने का टाइम आया तो उन्होंने आत्महत्या कर ली। हालांकि कहा तो यह भी जाता है कि सिल्क की आत्महत्या नहीं बल्कि मर्डर है, उन्हें पॉइजन भी दिया गया हो। कहते हैं कि मरने से पहले सिल्क ने शराब भी खूब पी थी और शायद नींद की गोलियां भी ली थी। जो अट्रैक्शन सिल्क का था स्क्रीन के ऊपर, वैसा अट्रैक्शन सिल्क के बाद और कोई एक्ट्रेस नहीं ला पाई। हालांकि आगे जाकर शकीला ने इस तरह की फेम पाई, लेकिन सिल्क तो सिल्क थी। और यही कारण है कि सिल्क के मरने के सालों बाद हमारी फिल्म इंडस्ट्री बॉलीवुड में सिल्क की लाइफ पर एक फिल्म बनी The Dirty Picture करके। जब सिल्क के फैमिली वालों ने इस पर आवाज़ उठाई और एकता कपूर के खिलाफ कंप्लेंट की, तब एकता कपूर ने अपना बयान पलटते हुए कहा कि ये कहानी तो एक मिक्सचर है, इंस्पिरेशन है, ये किसी की लाइफ पर बेस्ड नहीं है। लेकिन सब जानते हैं कि ये फिल्म The Dirty Picture जो है सिल्क स्मिता की लाइफ पर ही थी, उन्हीं की लाइफ के इंस्टांसेस को उठाकर इस फिल्म को बनाया गया और इस फिल्म के लिए vidya balan सहित इस फिल्म को तीन नेशनल अवार्ड मिले। vidya balan जिनका करियर बॉलीवुड में ऑलमोस्ट निपट चुका था, इस फिल्म ने vidya balan को इंडस्ट्री में खड़ा कर दिया। यानी कि कह सकते हैं कि जीते जी भी सिल्क पैसा खींचने की मशीन थी और मरने के बाद भी वो लोगों के लिए पैसा खींचने की मशीन ही बनी। सिल्क की लाइफ से आपको क्या सीख मिलती है? क्या वाकई में इस ग्लैमर इंडस्ट्री के लिए कहा जाता है कि जो इसमें जाता है वो वापस निकल कर नहीं आ सकता है, उसका अंत यही होता है? क्या ये बात सही लगती है आपको? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। कब क्यों और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे बॉलीवुड की एक और स्टोरी के साथ। लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.